Madhya Pradesh में इन दिनों आदिवासियों के साथ हो रहे अत्याचार के कई मामले सामने आए। सीधी में पेशाब कांड तो रीवा में जूतों की माला पहनाकर सड़कों में घुमाया गया। ग्वालियर में युवक से तलबे चटवाए गए तो अब मानवता को शर्मसार कर देने वाला छतरपुर से मल कांड सामने आया है। नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ उर्वशी। Madhya Pradesh के छतरपुर जिले में मानवता को शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया है। प्रदेश में पेशाब कांड के बाद मलकांड सामने आया है। पीड़ित का आरोप है कि उसके चेहरे पर मानव मल लगा दिया गया है। मामला सामने आने के बाद जिले में बवाल मच गया। पुलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुंचकर मामले की जांच शुरू कर दी है। साथ ही पीड़ित की शिकायत पर प्रकरण दर्ज कर लिया गया है। जानकारी के अनुसार महाराजपुर थाना क्षेत्र के डिकौरा गांव का यह पूरा मामला है। यहां रहने वाले देशराज अहिरवार गांव में सड़क निर्माण में मजदूरी कर रहा था। काम के दौरान सीमेंट की धूल उड़ रही थी। वहां स्नान कर रहे राम कृपाल पटेल को इससे परेशानी थी। उन्होंने कुछ बोला तो मजाक में देशराज अहिरवार ने राम कृपाल पटेल के हाथ में गिरीश लगा दिया, जिससे नाराज राम कृपाल पटेल ने न सिर्फ देशराज अहिरवार के साथ मारपीट की बल्कि उसके मुंह पर मानव मल फेंक दिया। देशराज अहिरवार का आरोप है कि उसके चेहरे और पीठ पर जबरदस्ती मानव मल लगाया गया है। घटना शुक्रवार दोपहर 12 बजे की है। घटना के बाद वह डर गया था, इसी वजह से उस दिन एफआईआर दर्ज नहीं करवाई है। शनिवार को वह इस घटना को लेकर पुलिस के पास पहुंचा और आरोपी के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई। वहीं पीड़ित देशराज का कहना है कि घटना के बाद जब मैंने गांव के लोगों से अपनी आप बीती सुनाई तो पंचायत बुलाई गई। उल्टा मुझसे ही छह सौ रुपये जुर्माना ले लिया गया। मामले में एसडीओपी मनमोहन सिंह बघेल ने कहा कि घटना मजाक मजाक में शुरू हुई थी। देशराज अहिरवार ने रामकृपाल पटेल से मजाक किया, उसके बाद यह घटना हुई। आरोपी रामकृपाल पटेल पर एससी एसटी एक्ट सहित शरीर पर मल फेंकना और मारपीट की धाराओं में प्रकरण दर्ज किया गया है। वहीं महाराजपुर पुलिस ने मामले में भले ही एफआईआर दर्ज कर ली है, उसमें मल खिलाने की पुष्टि नहीं है। फरियादी का कहना है कि मल मुंह में डाला गया था। फरियादी ने कहा कि मारपीट की गई। पुलिस ने फरियादी के शरीर पर मानव मल फेंकने बस का जिक्र किया है।